हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। अपने पिछले वीडियो में मैंने आपको अगरतला तेजस राजधानी एक्सप्रेस के वाया मालदा टाउन भागलपुर Jamalpur होकर के डाइवर्शन के प्रपोजल के बारे में जानकारी दी थी। तो इस प्रपोजल को एक्सेप्ट करने में इतनी देरी क्यों हो रही है, क्या प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, क्या पेचे फंस रही है, उसके बारे में डिस्कस मैं विस्तार से इस वीडियो में करूंगा। तो आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और इसे लाइक करके सबके साथ शेयर करें। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह तुरंत कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आप लोगों तक तुरंत पहुंच जाए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। राजधानी एक्सप्रेस वाया भागलपुर होकर के चलाने की रेलवे की योजना है, लेकिन इस योजना या फिर कहिए जो प्रस्ताव भेजा गया इसमें देरी हो रही है। वह इसलिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। एक एक करके मैं डिस्कस करता हूँ। सबसे पहली और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इसके टोटल डिस्टेंस और टाइम में बढ़ोतरी। Agartala Rajdhani Express अभी कुल मिलाकर 2427 किलोमीटर की दूरी वाया कटिहार होकर के तय करती है। अप डायरेक्शन में इसे 39 घंटे 25 मिनट का समय लगता है, वहीं डाउन डायरेक्शन में यह 41 घंटे का समय लेती है। और एवरेज स्पीड अप डायरेक्शन में हुआ 61.57 किलोमीटर प्रति घंटे का, वहीं डाउन डायरेक्शन में इसका एवरेज स्पीड हुआ 59.20 किलोमीटर प्रति घंटे का। तो इसका जो प्रपोज डाइवर्शन प्लान है मालदा भागलपुर होकर के, तो इससे जो एंड टू एंड डिस्टेंस है वो अराउंड 160 किलोमीटर बढ़ जाएगा, यानी कुल मिलाकर यह 2600 किलोमीटर से ज़्यादा की दूरी तय करेगी अगरतला से आनंद विहार के बीच अभी के 2427 किलोमीटर के मुकाबले। और इस कारण से इसके रनिंग टाइम में भी मिनिमम 2 से 3 घंटे की बढ़ोतरी होगी ही, जिस कारण इसका एवरेज स्पीड काफ़ी कम हो जाएगा। और यह राजधानी एक्सप्रेस के लिए अच्छी बात नहीं है क्योंकि यह स्टेट कैपिटल से नेशनल कैपिटल के लिए सबसे तेज़ कनेक्टिविटी होती है और इसे स्लो डाउन करके जो पैसेंजर्स है उन्हें ही तकलीफ होगी। और पैसेंजर्स की तकलीफ की बात करूँ तो उन्हें एक और झटका यह लगेगा कि उन्हें ज़्यादा फेयर पे करना पड़ेगा क्योंकि डिस्टेंस बढ़ जाएगी। अगरतला से आनंद विहार या फिर गुवाहाटी से आनंद विहार या न्यू जलपाईगुड़ी से आनंद विहार या अगरतला से न्यू जलपाईगुड़ी के बीच जितने भी स्टेशन पे ये रुकती है वहाँ से आनंद विहार के लिए जो टिकट का प्राइस लगेगा वह पहले के मुकाबले बढ़ जाएगा। सेम डाउन डायरेक्शन में भी होगा। तो यह पैसेंजर्स के लिए भी अच्छी बात नहीं होगी, खास करके एंड टू एंड पैसेंजर्स या फिर अगरतला से न्यू जलपाईगुड़ी के बीच इसमें बोर्ड या डिबोर्ड करने वाले पैसेंजर्स हैं उनके लिए। अगली बड़ी प्रॉब्लम है इसके कटिहार जंक्शन को कम्प्लीटली बाईपास करने की। Agartala Rajdhani express north east frontier railways की ट्रेन है, वहीं कटिहार जंक्शन भी नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवेज के अंदर पड़ने वाला एक महत्वपूर्ण स्टेशन है। इनफैक्ट यह एक डिविजनल हेडक्वार्टर्स भी है और इसलिए यहाँ होकर गुजरने वाली एक प्रोमिनेंट ट्रेन, खास करके दिल्ली जाने वाली ट्रेन को छीनना अच्छी बात नहीं है। कटिहार जंक्शन पे काफ़ी ज़्यादा पैसेंजर्स इसमें बोर्ड डिबोर्ड करते हैं, खास करके दिल्ली जाने वाले पैसेंजर्स, क्योंकि यह ट्रेन उनके पसंदीदा ट्रेनों के लिस्ट में शुमार है और इसमें टिकट मिलना दूसरे ट्रेनों की अपेक्षा ज़्यादा आसान है। इसलिए नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवेज इस ट्रेन को अपने महत्वपूर्ण स्टेशन से परमानेंटली हटाने के पक्ष में नहीं है।
लेकिन पॉलिटिकल प्रेशर के आगे उसे मोस्ट प्रोबेबली झुकना पड़ेगा और इस ट्रेन को वाया मालदा टाउन भागलपुर होकर के चलाने के लिए अपनी हामी भरनी पड़ेगी, क्योंकि अभी इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा लग रहे हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम है ब्लॉक कॉरिडोर का। मालदा टाउन और बारसोई के बीच दोनों डायरेक्शन में स्पेसिफाइड टाइमिंग पर ट्रैफिक ब्लॉक लिया जाता है। तो अगर Agartala Rajdhani Express के डाइवर्शन प्रपोजल को हरी झंडी मिल जाती है तो यह जो ट्रैफिक ब्लॉक टाइमिंग है वह काफ़ी हद तक अफेक्टेड होगी और इसे कम करना पड़ेगा, जिसके पक्ष में अभी नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवेज़ नहीं है। इस डाइवर्शन के कारण मालदा टाउन और मुकुरिया के बीच चलने वाली मालगाड़ियों पर भी सीधा प्रभाव पड़ेगा, जिसके कारण उनके पाथ और टाइमिंग को भी चेंज करना पड़ेगा। इसके अलावा इसका सीधा असर NFR होकर चलने वाली ट्रेन्स पर भी पड़ेगा। अब Agartala Rajdhani Express के डाइवर्शन के कारण Siliguri Malda court DEMU, Katihar Howrah express और मालदा कटिहार पैसेंजर के टाइमिंग को चेंज करना पड़ेगा। वहीं डाउन Agartala Rajdhani Express के डाइवर्शन के कारण Malda court Katihar passenger, Siliguri Balurghat express और आनंद विहार नाहरलगुन एक्सप्रेस के टाइमिंग्स को बदलना पड़ेगा। तो ये थे कुछ मेन इश्यूज जिसके कारण NFR Agartala Tejas Rajdhani express के डाइवर्शन से कतरा रहा है। वैसे इन इश्यूज़ को ईजिली सॉर्ट आउट किया जा सकता है और यही अभी किया जा रहा है, इसलिए थोड़ी देरी हो रही है डाइवर्शन के फाइनल नोटिफिकेशन को निकलने में। और उम्मीद तो यही की जा रही है कि इस बार राजधानी एक्सप्रेस वाया भागलपुर होकर के चलेगी। तो इसके बारे में जैसे इन्फॉर्मेशन और भी आगे आती है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आती है, उसके बारे में मैं आप लोगों को तुरंत बता दूंगा। तो आप लोग बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें। और उम्मीद है आपको इस वीडियो में दी हुई यह जानकारी पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को लाइक करके सभी के साथ शेयर भी करें और भी ऐसी वीडियोज़ लेके मैं आगे आता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।